આગળ વાત કરીએ તો ફિલ્મ અભિનેત્રી પાયલ રોહતગીએ જે પ્રમાણે આજે ઇન્ડિયા ન્યૂઝ સાથે ખાસ વાતચીત કરી હતી અને આ દરમિયાન તેમણે જણાવ્યું હતું કે સીએએ એ ભારત માટે કેટલું મહત્વપૂર્ણ છે, ત્યારે તેઓએ શું કહ્યું આવો જોઈએ.
मोतीलाल नेहरू के खिलाफ कथित जो वीडियो बनाकर एक्ट्रेस PayalRohatgi जो है बुरी तरह से फंसी थी। राजस्थान पुलिस ने उनको अहमदाबाद से गिरफ्तार किया था। अभी जो PayalRohatgi है वो बेल पर आज़ाद है। हम उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। पायल जी, जिस तरह से राजस्थान पुलिस ने आपको अहमदाबाद से गिरफ्तार किया, पूरी वारदात क्या थी?
वारदात ये थी कि मैंने एक वीडियो बनाया था नेहरू परिवार के ऊपर, मोतीलाल नेहरू जी के ऊपर, जो मैंने उस टाइम पे बनाया था जब ट्रिपल तलाक बिल पास होने वाला था एंड कांग्रेस उसको अपोज कर रही थी। कांग्रेस जो कहती है कि वो वुमेन रिजर्वेशन बिल लाना चाहती है, कांग्रेस जिसने शाहबानो केस का वर्डिक्ट अपोज किया था, वो कांग्रेस ट्रिपल तलाक बिल को सपोर्ट नहीं कर रही थी। तो मैंने जब ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन देखी सोशल पब्लिक डोमेन के अंदर, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन मैंने एमओ मथाई की बुक के वाया पढ़ी है, ऐसा लिखा गया है पब्लिक डोमेन के अंदर, तब मैंने ये वीडियो बनाया। और मुझे इस वीडियो बनाने के टाइम पे पता चला कि शायद इस वजह से कांग्रेस ट्रिपल तलाक बिल को सपोर्ट नहीं कर रही है। अब मेरे ऊपर जो एफआईआर दर्ज किया गया है उसमें कहा गया है कि मेरा ये वीडियो कम्युनल वायलेंस कर सकता है, जो बहुत ज़्यादा हास्यजनक है, क्योंकि मेरा वीडियो बनाया गया सितंबर अक्टूबर के अंदर एंड उससे अभी तक दिसंबर तक कोई कम्युनल वायलेंस नहीं हुआ है। कम्युनल वायलेंस वो हो रहा है जो आज देश के अंदर हो रहा है सीएए के नाम पर, जो ऑब्वियसली एक एंटी इंडिया बिल नहीं है, मगर बहुत सारे लोग मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड कर रहे हैं और देश के अंदर दंगे करवा रहे हैं। मगर मेरे पे आरोप है कि मेरा वीडियो दंगे करवा सकता था और मेरा वीडियो न्यूडिटी और ऑब्सेनिटी को प्रमोट करता है। तो मुझे लगता है कि मुझे ऑब्वियसली गलत सेक्शंस द्वारा फंसाया जा रहा है एंड ये इसलिए किया जा रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं किन लोगों को जो कांग्रेस की सरकार रखते हैं राजस्थान के अंदर, उनको मैं पसंद नहीं हूँ।
पायल जी, अगर बात की जाए तो बड़े बड़े लोग जो है इस देश में वो अक्सर जो है जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसका जो गैर कानूनन जो फ़ायदा उठाते हैं, लेकिन वो बच जाते हैं। लेकिन आपको छोटी सी बात के लिए राजस्थान पुलिस ने गिरफ्तार किया। आप इस देश में फ्रीडम ऑफ स्पीच के बारे में क्या कहेंगे?
मेरा देश भारत एक स्वतंत्र देश है, भारत विश्व का बहुत बड़ा लोकतंत्र देश है। भारत के अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच संविधान का एक इंटीग्रल पार्ट है। उसके बावजूद अगर मुझे कहा जाता है कि freedom of speech is limited, तो ये बहुत ज़्यादा शॉकिंग साउंड होता है, क्योंकि इस बेसिस पे मेरी बेल पहले रिजेक्ट की गई। हमारे देश के अंदर बहुत सारे लोग हमारे प्रधानमंत्री को चोर कहते हैं, गलत गलत कहते हैं, मगर उनके ऊपर कुछ नहीं किया जाता। मगर मुझे इस तरह से मुझे लगता है एक पॉलिटिकल प्रेशर द्वारा पकड़ा गया और जेल में डाला गया 30 घंटे के लिए। मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगा, क्योंकि मैंने इंटेंशनली या अनइंटेंशनली अगर किसी को हर्ट किया है, उसके बावजूद भी मैंने एक अपॉलोजी का वीडियो बनाया था और मैंने कहा था कि मुझे माफ़ कर दीजिए, क्योंकि मेरी इच्छा नहीं है कोर्ट कचहरी और जेल में फंसने की। मगर उसके बावजूद मुझे इस तरह से पिकअप किया राजस्थान पुलिस ने, दिखाता है कि there was a bigger षड्यंत्र।
मैडम, आपने जैसे कहा कि आप 30 घंटे जो जेल में रही, ज़्यादातर ऐसा होता है कि एक्ट्रेस जो होती है वो फिल्मों में जब ऐसा रोल करती है तो वो वहाँ पे जाती है और जो वो सारा जो है वो एक्सपीरियंस करती है, लेकिन ये आपका ये रियल एक्सपीरियंस था, कैसा रहा और क्या था उसमें?
बस मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा स्कैरी था, क्योंकि मैं जैसे आपने कहा मैं एक अभिनेत्री हूँ, मैं टीवी फिल्मों में रोल कर सकती हूँ, मगर रियल लाइफ में जब मुझे अगर जेल में डाला जाएगा उन कैदियों के साथ जिनके ऊपर आरोप है खून का, तो मैं कहीं ना कहीं डर जाऊँगी। मैं ज़मीन पर सोकर आई हूँ, मैं जेल का खाना खा के आई हूँ, मैं वॉशरूम भी उसी एरिया में करके आई हूँ जहाँ पे बाकी लेडीज़ बैठती थी, तो बहुत ज़्यादा स्कैरी था, क्योंकि एज अ भारतीय नागरिक मुझे इस बात का कभी मैंने सोचा भी नहीं था कि I will be subjected to something like this, but something like this happened with me, and I think this is the first and the last time it happens with me, because I am not interested to do something which is unlawful, क्योंकि मैं भारत की एक लॉफुल सिटीजन हूँ।
पायल जी, अभी जो है पूरे देश में सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है उसको लेकर विरोध चल रहा है, आपकी क्या राय है कैब को लेकर?
मेरी राय ये है कैब को लेके कि कैब को मैं सपोर्ट करती हूँ। सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट बनाया क्योंकि सिटीजन अमेंडमेंट बिल पास हुआ लोकतंत्र तरीके से in Rajya Sabha and Lok Sabha, and president ने उसके ऊपर साइन किया, मगर उसके बावजूद CAA को हमारे देश के लिबरल, सेक्युलर्स और Bollywood के हिंदू फोबिक लोग अपोज कर रहे हैं। दिखाता है कि या तो ये बहुत ज़्यादा अनपढ़ है या तो पढ़े लिखे अनपढ़ है, जो सही इन्फॉर्मेशन जानने के बाद भी भारतीय मुस्लिम्स को भड़का रहे हैं मोदी सरकार के खिलाफ, क्योंकि ये बिल मोदी सरकार नहीं लाए। इन्होंने नेहरू जी का जो बिल था, सिटीजनशिप एक्ट था, उसको सिर्फ सरल करा है सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट द्वारा, क्योंकि जो नागरिकता पहले लोगों को 6 साल में मिलती थी वो अभी आसानी से मिल जाएगी, क्योंकि माइनॉरिटीज़ के ऊपर अत्याचार तो पहले से ही होता हुआ आ रहा है, भारत की 6 साल की आज़ादी के बाद से ही होता हुआ आ रहा है। माइनॉरिटीज़ के ऊपर अत्याचार हो रहा है, ये जोगेंद्र नाथ मंडल ने भी कहा, जो पाकिस्तान के पहले दलित लॉ मिनिस्टर थे, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान छोड़कर वापस भारत आना पसंद किया जब उन्होंने अपनी आंखों से दलित के ऊपर अत्याचार देखा पाकिस्तान के अंदर। गुलजारी लाल नंदा ने भी ये बिल को सपोर्ट किया, मनमोहन सिंह ने भी ये बिल के ऊपर साइन किया, मगर हमारे देश के लोग लिबरल, सेक्युलर्स और सो कॉल्ड हिंदू फोबिक Bollywood समझती है कि ये बिल एंटी मुस्लिम है। दिखाता है कि ये तो एक्चुअली अनपढ़ है या तो पढ़े लिखे अनपढ़ है।
पायल जी, अभी जो बात की जा रही है कैब को लेकर, अभी हमने बात की, लेकिन एक बात बताइए कि जब आपके वीडियोस जो है सोशल मीडिया में आते हैं और जब ऐसे चर्चास्पद वीडियो आते हैं तब लोग कहते हैं कि जब किसी के पास काम नहीं रहता तो लोग जो ऐसे है पब्लिसिटी बटोरने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी क्योंकि लोग समझते हैं कि अपने देश के लिए सोचना, अपने धर्म के लिए बोलना मतलब वो ही लोग करेंगे जिनके पास काम नहीं है, तो बहुत ज़्यादा शर्मनाक बात है। दिखाता है कि भारत के अंदर लोगों की सोच कितनी छोटी है, क्योंकि जो आदमी देश के लिए सोचता है, अपने धर्म के लिए सोचता है, उसको जॉबलेस होना पड़ता है। तो मतलब जॉब के चक्कर में हमारे देश के अंदर लोग क्या क्या करते हैं, नौकरी के चक्कर में, जॉब के चक्कर में, कुछ पैसों के चक्कर में ये लोग अपने देश को बेच देते हैं, अपने धर्म को बेच देते हैं। ये उनकी मानसिकता दिखाता है, ना कि मेरी मानसिकता। और रही बात लोगों को मेरे ऊपर आरोप करने की। मैं उनको सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि वाल्मीकि जी भी एक समय डाकू थे, समय बड़ा बलवान है। आज अगर उनको ये बोलने का हक है तो एक समय मेरा भी आएगा जब मैं भी बोलूँगी, और तब उस समय का मैं वेट कर रही हूँ।
पायल जी, जैसे आपने कहा कि आप भाजपा की जो सोच है उससे जो है आप उसको समर्थन करती है, तो आपको क्या लगता है कि आपके साथ ये जो कुछ भी वारदात हुई उसके पीछे कांग्रेस का हाथ है तो किसका है?
ऑब्वियसली इसके पीछे कांग्रेस का ही हाथ है, क्योंकि कांग्रेस के सरकार के अंदर मुझे राजस्थान पुलिस ने ऐसे पिकअप किया एंड कांग्रेस का ही वीडियो है, क्योंकि मोतीलाल नेहरू कांग्रेस से जुड़े हुए थे एंड ये बिल जो ट्रिपल तलाक बिल था, जिस दौरान मैंने ये वीडियो बनाया, उस बिल को कांग्रेस सपोर्ट नहीं कर रही थी। हमारे पास एक एलेज्ड ऑडियो भी है जहाँ पे दो लोग बात कर रहे हैं ये कहते हुए कि कांग्रेस का प्रेशर था सीएम के ऑफिस के ऊपर, क्योंकि सीएम कांग्रेस से हैं और सीएम के ऑफिस का प्रेशर था पुलिस के ऊपर, राजस्थान पुलिस के ऊपर, जिसकी वजह से उन्होंने एग्रेसिवली मुझे यहाँ से परस्यू करके पिकअप करके राजस्थान लेके गए।
आप जो वीडियो बना रही है उससे आप जो है वो मार्केट में बहुत चर्चा में रहती है और ऐसा साइन जो होते हैं वो पॉलिटिशियन होकर रहते हैं, तो क्या आपको बीजेपी जो है वो टिकट दे किसी सीट से चुनाव लड़ने के लिए, तो क्या आप राजकारण में है या जो पॉलिटिक्स में आएगी?
देखिए, मैं कुछ डिसाइड नहीं कर सकती कि मैं क्या करूँगी क्या नहीं करूँगी। आज के तारीख में मैं सिर्फ इतना ही डिसाइड कर सकती हूँ कि मैं देश के लिए बोलती हूँ, मैं अपने धर्म के लिए बोलती हूँ और जो मेरे देश के लिए अच्छा लगता है मैं वो काम करती हूँ।
तो ये थी हमारे साथ एक्ट्रेस PayalRohatgi, जिनका कहना है कि आज जो ये कुछ उनके साथ वारदात हुई है उसके पीछे कांग्रेस का हाथ है। हालांकि वो कहती भी है कि भाजपा की सोच से वो समर्थन करती है और साथ साथ में वो कैब का भी समर्थन करती है। कैमरा पर्सन मनीष दवे के साथ आशीष पंचाल, इंडिया न्यूज़, अहमदाबाद।